ससक्त सुभद्रा, ससक्त ओडिस्या, सुभद्रा रौसुभारंब पाइस, अबु महड़ावानग को सुवेच छाविनंदर आज की इस सुभद्र पर पधान मंत्री आवास योजना, ग्रामिन के अंतरगत 15 लाग हिताधिकारियों को सांक्षन लेटर्स प्रदान किये जा रह हैं और 10 लाग हिताधिकारियों को पहली किष्ट भी दी जा रही है, इसी के साथ आवास प्लस आप का भी शुभारंब होने जा रहा है, जिससे नए परिवारों को जोडने का अवसर खुलेगा, अर्तियंत प्रसनता के साथ आपको बताना चाहूंगे कि आज प्रदान मंत् जिवेज की चार परियोजनाओं का शिला न्यास तथा चार प्रकल्पों का राष्ट्र को समर्पन किया जाएगा, जिसकी कुल लागत लगभग 2,900 करोड है, मिमारने प्रदान मंत्री जी से अनुरोद करूंगी वह रिमोट का बटन दबाकर सभी परियोजनाओं का शुभ आरंभ, शिला न्यास तथा राष्ट्र को समर्पन कने श्री नरेंद्र मोधीची कर दो आरंभ, शिला नरेंद्र मोधीची कर दो आरंभ, शिला नरेंद्र मोधीची किस तरह से ये योजनाएं उडिसा के विकास रत के समर्थ सार्थी वनेंगे, आईए देखते हैं इस खास आडियो विजुल के जारिए, बेवी प्लीज खुद का पक्का घहर देश के करोड़ों परिवारों के लिए कई दशकों तक यह केवल एक अधूरा सपना था लेकिन जब 2014 में देश ने चुना ऐसा प्रधान मंत्री जिसने खुद गरीबी देखी थी, जो खुद गरीबी जी कर आया था तो घरीबों का पक्के जट का हक और सपना भी होने लगा साकार बीते दस सालों में चार करोड़ से अधिक परिवारों ने पाया अपने पक्के घहर का स्वाभिमान हमारी सरकार जो घहर देती है ना, उसमें बाके शुविधाएं भी साथ होती है सवचालय हो, बिजली हो, पानी हो, गैस हो, सरकार की अलग-अलग योजना है प्रधान मंत्री आवास योजना के इस करोड़ों घरों को सम्पूर्ण बनाती है मोधी 3.0 में की हाउसिंग फॉर ओल का विजन मिशन मोड में आगे बढ़ रहा है तभी तो मोधी 3.0 के पहले 100 दिनों का सबसे बड़ा फैसला है 5.36 लाख करोड रुपए की लागत से 3 करोड और परिवारों के लिए पक एक घर का इंतिजाम प्रधान मंत्री आवास योजना में बनेंगी 3 करोड और घर और जब अपना घर होता है न तो जीवन बदल जाता है 36 गड की पारवती बैगा को प्रधान मंत्री आवास योजना के तहर पका घर मिला तो उनके जीवन में एक नई उम्मीद और स्थिर्था आ गई पारवती पहले एक जोपणी में रहती थी जहां बोनियादी सुविधाओं की भारी कमी थी लेकिन पीएम आवास से पारवती को अपने परिवार के लिए मिला एक सुरक्षप और मजबूत घर जिसमें शोचाले, बेजली, पानी जैसे सभी जरूरी सुविधाएं उपलब्द थी प्रधान मंत्री जी के करोणों नए घरों के निर्माण के फैसले से पारवती बैगा जैसे करोणों घरी परिवारों का